अगर गनेश चतुर्ती हो या हो कोई भी शुक्त त्योहार बराठी थाली में पुरनपोली का एक अलगी मान होता है और अगर आप भी इसी तरह से पुरनपोली बनाना चाहते हैं तो आएए मेरे साथ और हम मिलकर बनाएंगे बिल्कुल फूली सी पुरनपोली जोट किसामगरी मैंने मेजर करके लिया है दो कटोरी दाल और हम अब इस दाल को तीन से चार पानी से चितर से दूलेंगे डाल हमारी दूल चुकी है तो हम इसमें मिलाएंगे दो गलास पानी पानी मिलाने के बाद अब मैं इसे कर लूँगी सोब दो घंटे के लिए क्योंकि इस चने की दाल को कि चाहिए आधा तुकड़ा जाय फल छे से साथ इलाइची और एक चमचीनी हमने अब इसे ग्राइंड कर लिया है और आप देख सकते इसका पाउडर बन चुका है तो पुरन पुड़ी की आउटर कवरिन के लिए अब हम गून लेंगे एक आटा जिसके लि के अधर मैं रखी चाहिए यह बिल्कुल महीन हमें चाहन लेना है किसी तर पाण जा रहें तो मैंने टाल रुका है आठा उसमें मैंने में इता मैंने मिला जान 23 कम लिएनने घाटा मैंने मेंने और आदे चमच से बहाएं OnePlus से कम लो हम दो तो अब मारा आटा मelाड़ें और इस आपकल देल हम पहले हाथों से यह चिर मिलेंगे और यह वियिख दोटा कर को चोमि न हूं और जैसे जैसे हमें ज़रूरत पड़ेगी उस हिसमें पानी जह इसको मिला लेंगे और हमें इसका एक सौफ्ट डो जो है तैयार करना है तो अब आप देख सकते हैं मैं अपने हाथों से अच्छी तरह से मसल रही हूं ताकि हमेरा आटा जो बिल्कुल सौफ्ट पने और ज़रूरत की साथ से आप इसमें पानी मिलाते जाएं और अच्छी तरह से पाम से आपके हाथों के मसल देजाएं तो अब आप देख सकते हैं तो आटा जो है वो तयार हो रहा है और अब हम दुबारा से इसमें मिला देंगे एक चिमिश तेल और अब दुबारा से हम इसे अच्छी तरह से मसल लेंगे उतना ही हमारा आटा जो सौफ्ट होता जाएगा जितना आप अच्छे तरसे मसल लेंगे तो आटा हमारा बिल्कुल सॉफ्ट हमने गूंदा है और अब बैस पर जबादेंगे थोड़ा सा तेल और अब हम इसे दो गंदे के रख देंगे रेस्ट करने के लिए आप जितनी दिर तक आटे को रेस्ट करने के तो आप अभी देख सकते हैं कि चने की जो डाल है हमारी वह अची तरह से बीग कर फूल चुकी है हो हमने लिए रखा एक पतीला और इस पतीले में हम चने की दाल पानी के साथ ही डाल देंगे और आप इसमें मिला दे एक ग्लास और एक्स्ट्रा पानी और अब हम इसमें मि दूल दी और अब हम इसे अच्छी तरह से मुलाकर पकनी के लिए रखेंगे दाल हमारी अच्छी तरह से पक चुकी है यह बिल्कुल सॉफ्ट पकी है और इसमें आप देख सकते है पानी है तो डाल हमारी पकी है नहीं इसलिए मैं कर रहे है टेस्ट और चमच की सायता से ब और आप देख सकते हैं यह बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी है तो दाल का जो पानी है अब हम इससे अलब कर देंगे और हमें इस दाल के पानी को पेखना नहीं है तो आप देख सकते हैं हमारे पास दाल का पानी काफिस आ रहा है और यह इसे कहते हैं कट और इसे हम बहुत ही टेस्टी जो हैं आम्टी बनाते हैं एक मराट्री डिश है तो मैंने ले रखी है मिक्सर के पॉट में दाल और इसमें अभी कोई पानी नहीं मिलाना है हम इसे अच तो अब आप देख सकते हैं कि मैंने मिक्सर के पॉट में दाल को अची तरह से महीन पीस लिया है और अब हम एक छनी से इसे चान लेंगे तो आप रख दें एक बाउल की उपर एक चनी और उस पे हम लेंगे हमारा दाल का मिक्षर और एक चमिस से हम इसे प्रेस करते हुए चान लेंगे तो हमारा दाल का जो आटा है आप देख सकते हैं इस तरह से महीन निकलेगा तो दाल का जो आटा है वो मैंने चान लिया है और यह बिल्कुल रेडी है तो मैंने ले रखा एक नॉन स्टिक पैन और नॉन स्टिक पैन में मैंने ले रखा है दो छोटे चमिश घ और मैंने इसमें मिला दिया है दाल का जो मिक्षर है उसे और अब हम इसमें मिला देंगे दो कटोरी गुड़ ध्यान रहे कि कॉंटिटी दाल की जितनी ली है उतना ही हमें गुड़ भी चाहिए तो गुर्ड जो है वो डाल के साथ निक्स होता जाएगा और हमें चमच जो है वो लबाता चलाते रहना है अब आप देख सकते हैं गुर्ड जो है वो डाल के आठे के साथ अच्छे तर से मिल चुका है और यह पक गया है और अब हमारा पुरण जो है वो बिलकुल तयार है तो हमारा पुरण अब पक चुका है और अब मैंने इसमें मिलाया है साथ से आठ इलाइची आधा जाएफल और एक चमच चीनी का पाउडर जिसे मैंने ग्राइंड करके रखा था तो मैंने गैस को बन कर दिया है और अब मैंसे इस पाउडर के साथ अच्छी तर से मिला रही है ताकि इसके फ्लेवर्स जो है वो पूरे डाल में अच्छी तर से मिक्स हो जाए तो अब आप देख सकते हैं पुरेंट जो है बिल्कुल तयार है और यह आटे की तरह लग रहा है बिल्कुल सौफ तो यह बहुत ही गरम होता है तो हम इसे थंडा करने के लिए रखेंगे एक बाउल में तो मैं आप दुबारा से आटा परात में निकाल लिया है दो घंटे तक हमने इस आटे को रेस्ट करने के लिए रख दिया था और अब आप इसमें तेल डाल दें एक चमच फिर से और आपके हाथ का जो पाम है उसे इसे अच्छी तरह से मसलते रहें ताकि जो तेल है हमारी परात में यह सब इसमें एबसॉब हो जाए और इस प्रोसेस से पुरंपोडी बहुत ही सॉफ्ट बनती है हमारा आटा जहें कुरंपोडी का तयार है और यह बल्कुल अच्छा सॉफ्ट बन गया है तो मैंने ले रखा हैं एक बॉल जितना आटा और इसे अब मैं एक कटोरी का शेप दे दूंगी और अब हम इसमें मिला देंगे इसमें समाज है इतना पुरंपोड का बॉल क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं पर आप कम क्वांटिटी मत रखिएगा वरना पुरंपोडी में उसका टेस्ट उसमें बिल्कुल भी नहीं आएगा पुरंपोडी में और बस हम अब इसे इस तरह से एकटा करते हुए एक मोदक के शेप में लिकर आएंगे और उपर से जो एक्स्ट्रा अटा होगा हम उसे निकाल देंगे और फिर से हम इसे हाथों से रोल कर लेंगे और इसे हम चप्टा कर लेंगे ताकि पुरंड जो हैं कॉर्णर तक पहुंच जाए रोटी में और अब हम एक सूखे आटे से डस्ट कर लेंगे और इसे अच्छी तरह से हलके हाथों से बेल लेंगे पुरंड पुर्ण पुर्ण हमेशे हलके तो इसे बेले बने फट जाती है तो तवा हमारा अच्छी से गरम हो चुका है और इससे आप मीडियम आज पर ही रखें और आप जैसे देख सकते हैं मैं इस पुरंपुर्ण पुर्ण डाल दी है और जैसे जैसे यह ऊपर आने इस चुरू कर दीजें और बिल्कुल हलके हाथों से हम इसे उलट देंगे और हम अब उपर इस पर गी चोड़ने लग जाएंगे पुरंपुर्ण में अच्छा खासा हमें गी डाला है तो इसे अवाइड मत किजें एक टेक्निक है जो हमें सीखने में थोड़ा समय जरूर लगता है लेकिन आसान है तो आप देख सकते हैं मैंने पुरंपोड़ी को दोनों तरफ से एक लिया है अच्छी तरह से और यह हमारी पुरंपोड़ी तयार है तो बस अब हम इसी तरह से सारी पुरंपोड़ी जो है हमारी बना लेंगे और हमें से बिल्कुल हलके आतों से ही बहिला है जोर बिल्कुल भी मत लगाई है वरना यह फट जाती है कर दो हमारी पुरंपोड़ी तरह से बिल्कुल भी मत लगाई है के gaan C तो पुरंपोड़ी सभी अलग-अलग तरीके से खाना पसंद करते हैं कुछ लोग इसे ऋटिक साथ पसंद कर तो मैंने पुरंट पोड़ी को कर दिया है सर्फ घी के साथ क्योंकि मैं इसे पसंद करती हूं घी के साथ खाना और पुरंट पोड़ी खाते समय घी का हमें टेंशन नहीं रखना है बिल्कुल भी कि एक घर का बना हुआ शुद्ध गी है और अगर आपको रसी भी पसंद आया तो प्लीज लाइक किजिए शेर किजिए सब्सक्राइब करना ना भूली धन्यवाद